hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea. तो पहुंच गया हूं आज ईंखाव मंडी और आज की मंडी से आप लोगों को एक से बढ़कर एक गाय की डिटेल देने वाला हूं, जो कि dairy farm में यूज़ करने के लिए काफ़ी शानदार गाय है। और मैं सभी डेयरी फार्मर भाई को ये रिकमेंड भी करूंगा कि इस मंडी में एक बार ज़रूर विज़िट करें। अगर कोई भाई गाय ख़रीदने के शौकीन है, dairy farm के लिए गाय लेना चाहते हैं, तो काफ़ी अच्छी अच्छी गाय इस मंडी में उपलब्ध हो जाती है। इस मंडी में आपको 18, 20, 22 लीटर तक की गाय आपको उपलब्ध हो जाती है। ये मंडी सप्ताहिक है, प्रति एक गुरुवार को लगता है और ये मंडी पटना डिस्ट्रिक्ट में आता है। पटना से इस मंडी की दूरी 35 कीलोमीटर है। तो चलिए जानते हैं गाय का डिटेल, जो कि एक ही ऑनर की चार गाय है और चारों का बारी बारी से आपको डिटेल दिया जाएगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और साथ ही वीडियो को लाइक भी करें। आपके लाइक करने से हमारा आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और आगे काम करने को भी दिल करता है। तो चलिए देख पा रहे हैं यहाँ पर चार गाय, जो कि एक से बढ़कर एक गाय है और चारों गाय की आपको खासियत बताने वाला हूँ, कितना मिल्किंग में है, कितने दांत पे है। पहले एक बार गाय की अडर वगैरह को अच्छे से देख लें, फिर एक एक करके सभी को गाय को बारी बारी से आगे चलाएंगे और एक एक करके फिर सभी का रेट आप लोगों को बताएंगे। तो चार गाय देखा आपने ईंखाव मंडी से, जो कि एक ही ऑनर की गाय है। और ये सभी गाय जो देख पा रहे हैं, सब गाय 18-20 लीटर के आसपास मिल्किंग है। तो क्या मिल्किंग है वो अब आपको डिटेल एक एक करके देना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वाइट वाली गाय का आपको डिटेल देना चाहेंगे, जो कि ये गाय देख पा रहे हैं आप, चार दांत पे है और इसके नीचे 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है, जो कि अडर की बनावट देख सकते हैं, काफ़ी शानदार अडर है और गाय भी काफ़ी खूबसूरत है। चार दांत पे 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी और इस गाय का जो डिमांड रखा गया है इसके ऑनर द्वारा वो 61,000 रखा गया है, इकसठ हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, बाछी बच्चे के साथ में ये गाय है। तो गाय कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे और प्राइस फिक्स नहीं है, ये आपको क्लियर करना चाहूँगा। तो चलिए अगली गाय की तरफ चलते हैं और दूसरी गाय का आपको डिटेल देना चाहेंगे। चार गाय है इनके पास, चारों का डिटेल जाने, एक का आपको दिया और दूसरी गाय जो कि ये देख पा रहे हैं आप, ये गाय भी चार दांत पे बताई जा रही है और इसके नीचे जो मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है वो 20 लीटर दोनों समय का मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। तो काफ़ी शानदार गाय ये भी।
और अडर वगैरह की बनावट देख सकते हैं, काफ़ी शानदार। और इस गाय का डिमांड सिक्सटी फाइव थाउजेंड रखा गया है, पैंसठ हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, बाछी बच्चा। तो चलिए तीसरे नंबर गाय के पास चलते हैं हम लोग और ये तीसरे नंबर की जो गाय देख पा रहे हैं इसका भी डिटेल देना चाहूँगा, जो कि ये गाय दो दांत पे है मात्र। और गाय देख सकते हैं काफ़ी शानदार कलर में भी है। और जो भी गाय आपको दिखा रहा हूँ सभी गाय एच एफ है और डेयरी फार्मर के लिए बहुत ही शानदार गाय है। तो दो दांत पे और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी 16 लीटर बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इनके ऑनर द्वारा इस गाय का 57,000 डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है। तो अडर की बनावट एक बार दिखाना चाहेंगे आपको इस गाय की, देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया अडर। तो चलिए चौथी नंबर गाय की तरफ चलते हैं और ये चौथी नंबर गाय जो देख पा रहे हैं इसका डिटेल देना चाहूँगा। काफ़ी शानदार ब्लैक कलर में ये गाय है और प्योर ब्लैक तो नहीं, लेकिन हल्का सा लालपन है इसमें, लेकिन ब्लैक में ही ये गाय आ जाएगी। और ये गाय छः दांत पे बताई जा रही है इनके ऑनर द्वारा और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी 19 लीटर बताया जा रहा है, जो कि अडर की बनावट देख सकते हैं, काफ़ी शानदार अडर है, 19 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। और इस गाय का 63,000 प्राइस रखा गया है, तिरसठ हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, यानी चारों गाय के नीचे जो है बच्चा फीमेल है। तो काफ़ी शानदार, ये बहुत ही प्लस पॉइंट है डेयरी फार्मर भाई के लिए। तो कुछ गाय के बच्चे वो साइड में भी हैं, तो ये बहुत ही अच्छा बात है कि चारों गाय के बच्चे फीमेल हैं, बाछी बच्चा है और सभी गाय दांत में ही है, कोई दो दांत, चार दांत और छः दांत पे सभी गाय है। तो आगे कुछ भैंस है उसका भी डिटेल देना चाहूँगा, जो कि ईंखाव मंडी में इस तरह की भैंस उपलब्ध होती है। मुझे नहीं लगता कि बिहार के शायद वायद किसी मंडी में आपको इस तरह की भैंस देखने को मिले, तो देखने को तो मिलेगी लेकिन बहुत कम, और इस मंडी में भी बहुत कम ही देखने को आपको मिलेगा, जो कि दांत में ये मिल, मिल चुकी है। और इसके नीचे जो मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है वो दोनों समय का 14 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है, इसकी गारंटी है। तो ये इनके ऑनर का कहना है, भैंस के जो ऑनर है उनका कहना है कि ये दोनों टाइम में 14 लीटर मिल्क करेगी। और वाकई में अडर की बनावट से ये समझ में आता है कि भैंस काफ़ी अच्छी है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का डिमांड 95,000 रखा गया है, पंचानवे हज़ार रुपया। तो प्राइस थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। एक बार और अडर की बनावट देख सकते हैं, काफ़ी लंबा अडर है इस भैंस का और बच्चा इसके नीचे भी मेल है। तो पंचानवे हज़ार रुपया इस भैंस का डिमांड रखा गया है। इस एंगल से भी भैंस को देख लें आप, जो कि हाइट लेंथ भैंस का काफ़ी बढ़िया है और मेरे हिसाब से डेयरी फार्मर के लिए बहुत बेस्ट भैंस है और लेना चाहिए और कम ज़्यादा प्राइस कर दिया जाएगा। तो चलिए अगली भैंस की तरफ चलते हैं और एक भैंस ये है जो कि इसका डिटेल देने के बाद फिर वीडियो को अंत करेंगे।
ये भैंस जो देख पा रहे हैं आप, ये भी भैंस काफ़ी शानदार है और dairy farm में रखने लायक बेस्ट भैंस है। तो ऑर्डर वगैरह की बनावट आपने देखी, इस एंगल से भी आपको इसका बॉडी स्ट्रक्चर दिखाना चाहेंगे। दांत में ये भैंस भी मिल चुकी है और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। भैंस ये भी काफ़ी अच्छी है। तो 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी के साथ ये भैंस है और इस भैंस का जो डिमांड किया गया है वो 85,000 रखा गया है। फ्रंट साइड से ऑर्डर की बनावट देख सकते हैं। तो एक बार और बैक साइड चलेंगे और इसका पूरा लेंथ कवर करेंगे एक बार ऑर्डर के साथ साथ। तो ये ऑर्डर की बनावट और ये भैंस का लेंथ देख सकते हैं, काफ़ी शानदार। तो 85,000 इस भैंस का प्राइस बताया गया है। 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी के साथ में है। बच्चा इसके नीचे भी मेल है। तो यही थी आज की ईंखाव मंडी से जानकारी। मुझे उम्मीद है कि वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching video.